मंगल गरह पर जीवन की तलास में नासा हर दिन एक कदम आगे बढ़ा रहा है अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा का परसिवरेंस रोवर मंगल की सत से हर रोज तस्वीरे बेज रहा है अभी हाल में इस रोवर के हेलिकोप्टर से अलग होने के बाद ली गई तस्वीर सामने आई थी इस तस्वीर को देखकर सोस्यल मीडिया यूजर्स को ऐसा लगा कि इसमें इंद्र धनुस यानी रेंबो दीख रहा है लेकिन सवाल ये है कि मंगल गरफ पर बारिस नहीं होती तो यह रेंबो के इसे बना तो दोस्तों चलिए जानते है कि क्या है ये रेंबो नासा के मंगल प्रोग्राम के साथ जुडी मार्शल सेपर्ड और लोकहिड मार्टियन कमर्शल सिविल स्पेस एडवांस्ट प्रोग्राम की चीफ लीजा के अनुसार मंगल पर बारिस नहीं होती लेकिन दुरूपर बर्फ जरूर मिलती है मार्स पर उपरिवायूमंदर में भाप और वोटर आइस से बने बादल होते है वहीं नासा हेड़क्वाटर से डेव लेवरी ने मार्शल को बताया कि यह रेंबो नहीं है यह केमेरे के लेंज के अंदर का रिफ्लेक्शन है तो दोस्तो आपको जब सवल मन में नहीं आता कि आखिर यह कैसे बना इंदर दनुस तो दोस्तो यह भी जान लीजिए डेव लेवरी के मुताबिक जैसे किसी भी दूसरे केमेरे सिस्टम में लेंज फ्लेयर होता है बिल्कूल उसी तरह से यहां भी हुआ है उन्होंने बताया कि रोवर हेलिकॉप्टर के उत्तर दिसा में है इसलिए जब यह तस्वीर ली गई होगी उस समय मंगल पर दोपर के दो बज़े केमेरा दक्सिन में देखा रहा होगा इसे में केमेरे में इसी तरह के रिफ्लेक्शन आना सामानिय है दोस्तो वेसे आपको क्या लगता है आप हमें कॉमेंट में जरूर बताना और हाँ दोस्तो साइन्स और स्पेस से जुड़े वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा